Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs। आज के इस सेशन में हम लोग PGCIL power grid diploma training electrical का जो 13 August 2021 को जो रिसेंट में पेपर हुआ है NR 1 रीजन का, उसका हम लोग डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं और उसके क्वेश्चंस को रिव्यू करने वाले हैं विद their detail solution. आज के सेशन में हम लोग मेनली जो 120 क्वेश्चंस आपको टेक्निकल के पूछे गए थे उसके फर्स्ट 40 क्वेश्चंस को डिटेल आंसर्स के साथ में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। One of the requested session रह चुका है अभी हमारे चैनल के ऊपर। आपको पता है गाइस, रिसेंटली 2021 का 2021 के लिए जो हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर रह चुका है वो है हमारा सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर 2021 को। इसके भी कंप्लीट 120 क्वेश्चंस मैंने चैनल पे ऑलरेडी अपलोड करा दिए। यहाँ पे आप देख सकते हो पार्ट 1, पार्ट 2 और पार्ट 3 के द्वारा 40 40 40 ऐसे तीनों भी क्वेश्चंस हमने आपके कवर करा दिया। और उसी के साथ में आपको जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जो मॉडरेट क्वेश्चंस उसमें पूछे गए थे वो भी हमने हमारे नॉन टेक्निकल चैनल पे अपलोड करा दिए। इन सभी की जो प्लेलिस्ट है गाइस, इन सब की सेशंस की अगर आपको लिंक चाहिए होगी तो प्लेलिस्ट के द्वारा मैंने ऑलरेडी चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया, वहाँ पे आप जाके सारे सेशंस देख सकते हो और काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आपकी एग्जामिनेशन कुछ ही दिनों में है तो, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं कि आपको नॉन टेक्निकल का सेशन, जिससे आपको पता है कि 120 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं, उसी तरीके से 50 क्वेश्चंस भी आपका उतना ही मायने रखते हैं सिलेक्शन के लिए। इसलिए आपको जनरल इंग्लिश हो गया, रीजनिंग हो गया, नॉन टेक्निकल का एक 50 क्वेश्चंस का सेशन, ये तो सबसे पहले आप जाके देखिएगा, बाकी आप बाद में देख सकते हो। और फिर ये क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का ये सेकंड नंबर का सेशन आप जाके देखिएगा, और ये जनरल इंग्लिश के, ये काफ़ी ज़्यादा देखिए अभी जो जनरल इंग्लिश का इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन कवर कराए थे मैम ने, इसके डिपेंडेंट काफ़ी सारे क्वेश्चन अभी इस 13 तारीख के पेपर में देखने को मिले थे। तो ये दोनों को दोनों सेशंस को आपको मिस नहीं करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हो और अगर आपने COACHIFY चैनल को अभी तक नहीं विजिट किया होगा तो प्लीज़ जाके विजिट करिएगा, आपकी नॉन टेक्निकल का भी प्रिपरेशन उसी तरीके से हो रही है। तो चलिए गाइस, हम लोग आज के सेशन को शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। ये हमने question as it is screenshot करके मेंशन करके रखा है सो that आप इसको देख सको, ठीक है। हमने जानबूझ के इसको कन्वर्ट नहीं किया है। सबसे पहला क्वेश्चन क्या उन्होंने पूछा गया था, और एक बात हमने एक एनालिसिस में देखा था कि इस क्वेश्चन में से not correct वाले क्वेश्चंस काफ़ी देखने को मिले थे, तो आप इस बात का ध्यान में रखिएगा। जिन स्टूडेंट्स का आगे हुआ कुछ दिनों वाले में एग्जामिनेशन है उन स्टूडेंट्स को ये काफ़ी अच्छी तरीके से बात ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। Which of the following option for the role of generator in a power system is correct. Generator का जो रोल रहता है पावर सिस्टम में, इसमें से कौन सा करेक्ट है? तो हम लोग क्वेश्चन में ऑप्शन बाय ऑप्शन आपको डिस्कस करके बता देता हूँ, सिर्फ आप इस ग्रीन कलर को मार्क करके मत चलिएगा। It converts mechanical energy into nuclear energy, ऐसा होता है कि मैकेनिकल टू न्यूक्लियर होता है कि नहीं होता, ये इनकरेक्ट है। It converts electrical energy into mechanical energy, ये जनरेटर का काम नहीं, ये हमारे मोटर का काम रहता है, फिर भी ये इनकरेक्ट हो जाएगा। It converts mechanical energy into electrical energy, correct. हम लोग मैकेनिकल एनर्जी प्राइम मूवर के द्वारा जनरेटर को हम लोग कनेक्ट करते हैं, जिससे हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। It converts mechanical into thermal, ये भी इनकरेक्ट है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये सबसे बेसिक क्वेश्चन हमें लगा इस पेपर में से, आने वाले क्वेश्चन आप देख ही सकते हो।
ठीक है, अभी हमारे पास है next question which is question number two. Question को अगर आ, मैं आपको बताया था ये रटे रटाए क्वेश्चन pgcil ने नहीं पूछे थे, काफ़ी मॉडरेट टू टफ लेवल के हम लोग क्वेश्चन कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि जितना उन्होंने इस बार क्राइटेरिया रखा था सिर्फ डिप्लोमा, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा लेवल अप क्वेश्चन है। अगर अपने डिप्लोमा का जो सिलेबस है, ठीक है, डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए जितने भी क्वेश्चंस रखने चाहिए थे उससे थोड़ा मॉडरेट और ईएससी लेवल के भी क्वेश्चंस हमें यहाँ पे कुछ कुछ देखने को मिले, तो ये बात आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। थोड़ा सा पेपर का लेवल मॉडरेट ही था। क्वेश्चन क्या है, the core of a three phase fifty hertz thousand by four hundred delta star three hundred K V A core type of transformer operated with a flux of point four weber, find the E M F per turn. E M F per turn आपको पूछा गया है, तो इसको आपको ध्यान में रखना होगा। ई एम एफ इक्वेशन क्या रहता है हमारे ट्रांसफार्मर का, E is equal to four point four four F phi N. अब यहाँ पे ई एम एफ पर टर्न पूछा गया तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं E M F per turn which which is equal to four point four four multiplied by fifty multiplied by five. Flux कितना है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर। इसको अगर आप सॉल्व कर ले तो आपको मिलता है एट पॉइंट एट एट वोल्ट, ठीक है। ई एम एफ पर टर्न की आपको ये वैल्यू मिल जाती है, तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, question number three, the dash is numerically equal to the induced EMF in the core coil due to unit rate of change of a current in the another coil, ठीक है। That means ये क्या है, coefficient of static statically self induced EMF नहीं है, कोएफिशिएंट ऑफ डायनामिकली सेल्फ इंड्यूस्ड नहीं है। तो यहाँ पे बोला क्या है कि ये कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस एक ऐसी चीज़ है, it is equals to induced EMF in one coil due to the unit rate change in the current in another coil. देखिए ये इस L1 को अगर हमने सप्लाई दे दिया, ठीक है, तो इसमें जो इंड्यूस्ड ईएमएफ हो रहे हैं इस दूसरे कॉइल के साथ में जाकर लिंक हो रहे हैं, ठीक है, तो that means ये म्यूचुअली कॉइल है और यहाँ पे भी हमें इक्वली ईएमएफ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। इसी को हम लोग कहते हैं म्यूचुअल इंडक्टेंस, ठीक है। जितना ये ज़्यादा डिस्टेंस रहेगा उतना ही ये हमारा कम रहेगा, ठीक है। जितने शॉर्ट डिस्टेंस में इसका मैग्नेटिक लाइन्स ऑफ फ्लक्सेस काफ़ी ज़्यादा इंटरेक्ट करेंगे, ठीक है, इस L2 के साथ में, और हमें उतना ही ईएमएफ मिलेगा। तो ये है हमारा कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस। ये एक हमारी numerically, it is numerically equal to the induced EMF in one coil due to unit rate change in a current in another coil. एक कॉइल के द्वारा करंट अगर हम लोग फीड कर दिया, उसके कारण जो भी करंट दूसरे इसमें इंड्यूस्ड हो रहा है उसी के कारण जो इंड्यूस्ड ईएमएफ हो रहा है दूसरे कॉइल में, उसी को हम लोग कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी हम लोग देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है, which of the following statement above voltage amplifier is incorrect. देखिए आपको इनकरेक्ट दिया है, मतलब आपको तीन ऑप्शन जो है आपको करेक्ट मार्क पता होना इंपॉर्टेंट है इस केस में। पहला क्या है हमारा, it provides voltage output proportional to the voltage input, correct है। ये हमारा वोल्टेज एम्पलीफायर क्या करता है, हमारे वोल्टेज इनपुट को एम्पलीफाई करता है और वोल्टेज प्रोपोर्शनल हमें वोल्टेज आउटपुट देता है। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारा, if input resistance is large as compare to the source resistance, ठीक है, then हमारा इनपुट वोल्टेज हमारा सोर्स वोल्टेज हो जाता है। ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है, हमने क्रॉस वेरीफाई करके आपको क्वेश्चन बताया था, इसलिए इस सेशन को एक दिन लेट हो चुका।
नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है, in this circuit the proportionality factor depends upon the magnitude of source and the load resistance. ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा। डिपेंड्स बोला गया है, it does not, it does not depend upon the magnitude of source and the load resistance. तो ये स्टेटमेंट हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा और यही हमारा क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। फोर्थ स्टेटमेंट क्या है, the load resistance large as compare to the output resistance then V naught is equals to A V into V I. ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है, ठीक है, ये एज इट इज क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number five, which are the following statement about electromotive force is incorrect. देखिए सेम क्वेश्चन आपको पूछा गया, इनकरेक्ट से आपको पूछा गया, दैट मीन्स आपको तीन क्वेश्चन, तीन स्टेटमेंट वो करेक्ट है और एक इनकरेक्ट आपको पता करना रहता है। जनरली क्या होता है, करेक्ट पूछा जाता है और आप एक ही क्वेश्चन में वो काफ़ी आसानी हो जाती है इस केस में, ठीक है। It is the voltage difference between the two terminal of a source in a open circuit, ये करेक्ट है। दो टर्मिनल के बीच का हमारा वोल्टेज है, इसको हम लोग कहते हैं EMF. It is a work done per unit charge by the source in taking a charge from the lower potential to higher potential energy, correct है। जितना हमें lower potential energy to higher potential energy के लिए चार्ज लगता है, ठीक है, जितना वर्क डन होता है यही हमारा ईएमएफ है। It is work done per unit charge by the same statement है, हायर टू लोअर बोला गया है तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। And EMF it is not a force, ये करेक्ट है यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का इनकरेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये हमने डिस्कस कर लिया था। एम्पियर आवर मीटर इज डैश, ये था हमारा एक इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट है। अब इंटीग्रेटिंग मतलब क्या होता है, देखिए एम्पियर आवर, ठीक है, ये क्या करता है, कितना करंट, ठीक है, ड्रॉ किया जाए पर आवर, ये हमें कैलकुलेट पड़ता है। दैट मीन्स ये वैल्यू क्या हो रही है, इंटीग्रेट हो रही है with respect to time. Time के साथ ही इंटीग्रेट होने के कारण हम लोग उसको कहते हैं इंटीग्रेटिंग टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट। जो हमारा वाटर मीटर वो भी हमारा इंटीग्रेटिंग टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट है। वोल्ट मीटर, एमीटर हमारे इंटीग्रेटिंग इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर आते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then there is a next question which is question number seven, dash specifies the preferred, ये थोड़ा सा यूनिक क्वेश्चन हमें लगा। Dash prefer specifies the preferred orientation in the orbital space of a given energy and size. तो उसको हम लोग कहते हैं magnetic quantum number. Magnetic quantum number क्या रहता है, ये हमारा ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल्स को हमारा इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराता है, ठीक है। It specifies the preferred orientation of the orbital space of a given energy and the size. Principal quantum number क्या है, it is about the size and energy of orbit. अगर आपका नेक्स्ट इसमें एग्जामिनेशन है, अगर इफ इन केस ये क्वेश्चन रिपीट हुआ तो आपको ध्यान में रखिएगा। अजीमुथल क्वांटम नंबर क्या है, about shape of orbitals, and spin quantum number क्या है, about direction of spin and electron in any orbital. तो ये ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है और इसके रिलेटेड मैंने आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा दिया, ठीक है। अब हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन को, जो कि हमारा question number eight, which of the following statement about magnetostriction and its effect is incorrect. ये थोड़ा सा कॉन्सेप्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट क्या होता है, देखिए एक कोई मैग्नेटिक फील्ड है, ठीक है, अगर ये फेरोमैग्नेटिक रॉड के ऊपर हमने इसको अप्लाई कर दिया, ठीक है, फेरोमैग्नेटिक रॉड है मान लो, ठीक है, इस केस में क्या होता है, कुछ स्मॉल चेंज इन लेंथ होता है, एक तो वो अलोंगेशन में होता है या फिर वो कॉम्प्रेस होता है, ठीक है, इस केस में लेंथ में या इसमें थोड़ा सा चेंजेस होता है। तो इस केस में हम लोग इसमें फ्रीक्वेंसी जनरेशन के लिए भी हम लोग इसको यूज़ करते हैं, अल्ट्रासोनिक वेव्स को जनरेट करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। मेनली हम लोग रॉड के ऊपर दो कॉइल्स लगा के या फिर ट्रांजिस्टर लगा के एक मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट से वो हम लोग रेजोनेटिंग कंडीशन में वो वाइब्रेशन प्रोड्यूस कर सकते हैं। बट यहाँ पे पूछा गया कि इसके इफेक्ट्स को and its ill effect, that means इसके ड्रॉबैक्स इज इनकरेक्ट है, ठीक है। और transformer buzzing noise is caused by the phenomena of magnetostriction. जो आपने ट्रांसफार्मर में ऐसा थोड़ा सा बजिंग का आवाज़ सुना होगा, ठीक है, जो हम सुनाई आपको देखा रहता है, वो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन के द्वारा ही प्रोड्यूस हो जाता है, ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। The applied magnetic applied magnetic field changes magnetostrictive strain until reaching its saturation value, तो ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। Applied magnetic field changes the magnetostrictive strain until its saturation value, मतलब कि मैग्नेटो ये जो हमारा चेंजेस रहता है, मैग्नेटिक फील्ड जो है हमारी चेंज होती रहती है जब जब तक वो सैचुरेशन लेवल पे नहीं आता है, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। This effect causes the losses which produces heat in the ferromagnetic core, ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। अब ये नेक्स्ट जो ऑप्शन है आप ध्यान में रखिएगा, using low value of flux density core is one of the reason for humming sound in a transformer, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ये तो क्या है, ये जो इन्होंने बताया ये हमारा प्रिवेंटिव मेजर है, ठीक है। अगर हमने इस तरीके से डिज़ाइन किया तो इस मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट को हम लोग कम कर सकते हैं। अगर हम लोग लो फ्लक्स डेंसिटी कोर को यूज़ करते, ठीक है, तो हम लोग हमिंग साउंड को कंट्रोल में ला सकते हैं। और यहाँ पे इल इफेक्ट्स पूछा गया, that means एक ड्रॉबैक है क्या नहीं है, तो हम लोग ये स्टेटमेंट को करेक्ट मार्क कर सकते हैं। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसको अगर हम लोग मैग्नेटोस्ट्रिक्शन को अगर हमें कम करना है ट्रांसफार्मर के अंदर, तो हम लोग C R G O sheets use कर सकते हैं, ठीक है, जो लो मैग्नेटोस्ट्रिक्शन के लिए हेल्प करती है। स्टेप लैप कोर कंस्ट्रक्शन भी हम लोग इसमें यूज़ करते हैं, तो काफ़ी सारे अलग अलग यहाँ पे चांसेस हैं, ठीक है। Next question is question number nine. इस क्वेश्चन में हमें थोड़ी सी गलती लगी, मैंने इसलिए आपको बता के रखा है यहाँ पे एरर इन डेटा करके। हालांकि I guess ये pgcil जल्दी से जल्दी आपके आने वाले अपकमिंग जो इसके आंसर की रहेंगे उसमें करेक्ट कर देंगे। यहाँ पे क्या बोला है, यहाँ पे तो हालांकि आप देख सकते हैं, मैं तो सबसे पहले तो क्वेश्चन आपको पढ़ा देता हूँ, ठीक है। In eight pole DC long DC shunt generator with ये same as it is question यहाँ पे हिंदी में दिया गया था, मैंने इसको कन्वर्ट करके आपको बता दिया। एक eight pole DC shunt generator है जिसमें सेवन एटी कंडक्टर से वेव कनेक्टेड है वो, और रन हो रहा है सिक्स हंड्रेड आरपीएम पे, और वो सप्लाई कर रहा है टेन ओम्स का resistance at terminal voltage of fifty volts. यहाँ पे टर्मिनल वोल्टेज फिफ्टी ओम्स फिफ्टी वोल्ट्स दिया गया है, ठीक है, बट फिफ्टी वोल्ट्स के अकॉर्डिंगली इसका करेक्ट आंसर नहीं आता, ये आपको ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे फिफ्टी वोल्ट दिया गया और यहाँ पे इमेज में उन्होंने टू फिफ्टी वोल्ट मेंशन किया, तो इस चीज़ में यहाँ पे फिफ्टी वोल्ट ना होते हुए टू फिफ्टी वोल्ट चाहिए था। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे फिफ्टी वोल्ट है, बट यहाँ पे मेंशन किया है terminal voltage two fifty volt. The armature resistance is point two five ohms and the field resistance is two hundred. तो हमें आर्मेचर करंट फाइंड आउट करना था। सिंपल है, ये आर्मेचर करंट यहाँ पे जो गिवन है आई हमें फाइंड आउट करना था। इसका सॉल्यूशन हम लोग काफ़ी आसानी से निकाल सकते हैं, जो लोड करंट हो जाएगा, यहाँ पे जनरेटर है, ध्यान में रखिएगा, इसलिए इसीलिए इस आर्मेचर के द्वारा जो करंट जनरेट होगा इस फील्ड को भी सप्लाई होगा और इस लोड को भी सप्लाई होगा, ये तो आप, आप बात जानते ही है। तो कहते हैं वी बाय आर, तो क्या हो जाएगा हमारा वोल्टेज कितना है हमारा 250 वोल्ट। अगर आप इसको 50 वोल्ट के द्वारा कंसिडर करते हैं तो यहाँ पे गलत आ जाएगा, तो वो भी आप करके देख सकते हो, ठीक है। फिफ्टी, टू फिफ्टी अपॉइंट टेन, तो इसका वैल्यू आ जाएगा 25 एम्पियर, करेक्ट। ये तो हो गया हमारा I L load current हो गया। Shunt field current, that means ये इसमें से जाने वाला करंट यहाँ पे 200 ओम्स का यहाँ पे वैल्यू गिवन है, ठीक है, जो कि हो जाएगा हमारा 250 वोल्ट टर्मिनल वोल्टेज है हमारा डिवाइडेड बाय हम लोग इसका रेजिस्टेंस कितना आ जाएगा, ठीक है, फिफ्टी फोर ज़ा, फिफ्टी फाइव ज़ा फाइव पॉइंट फोर, तो हमारा वन पॉइंट टू फाइव इसका वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। अब आपको पता है आई ए का वैल्यू कितना हो जाएगा, ठीक है, टोटल करंट 25 प्लस 1.25, तो इसका वैल्यू आ जाएगा 26.25। अब मुझे आप ये बात बताइएगा, मैं आपको क्रॉस चेक करके बता दूँ। अगर यहाँ पे हम लोग, let me change the colour, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे 250 वोल्ट है, अगर हम लोग टर्मिनल वोल्टेज 50 ले लिया रहता, 50 अपॉइंट हमने यहाँ पे, आ, इसका जो रेजिस्टेंस है वो 10 कंसिडर कर लिया रहता, ठीक है, क्या 10 ओम्स का यहाँ पे लोड कनेक्टेड है, करेक्ट, 10, तो हमारा वैल्यू कितना आ रहा था 5। अगर हम लोग 5 को इस 2.5 के साथ ऐड करते तो कितना आ जाएगा 6.25, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन में तो गिवन ही नहीं है, तो इसलिए मैंने आपको एरर इन डेटा करके मेंशन करके रखा है। हालांकि इसका करेक्ट आंसर क्या है, ऑप्शन ए, ठीक है। जैसा हमें पेपर रिसीव हुआ उसके अकॉर्डिंगली मैं आपको बात बता रहा हूँ। अगर आपके पास इसके का यहाँ पे अगर 250 वोल्ट वाला अगर आपके पास आंसर की है तो वो भी आप मुझे मेंशन कर सकते हो। ये थोड़ी सी प्रिंटिंग मिस्टेक है, ये आप बात ध्यान में रखना, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then there is the next question which is question number 10, calculation of capacitance between the line conductors and between the conductor to neutral और अर्थ इज नॉट बेस्ड ऑन। जो हम लोग कैपेसिटेंस को कैलकुलेट करते हैं बिटवीन लाइन कंडक्टर, ये हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट लाइन कंडक्टर से सस्पेंडेड है इस टावर्स को, ठीक है, इज नॉट बेस्ड ऑन बोला गया। जो हम लोग कैपेसिटेंस इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ पे तो वो डिपेंड करता है, total charge with a potential difference इस पे ऊपर डिपेंड करता है, और पोटेंशियल डिफरेंस पर बिटवीन द कंडक्टर्स, ठीक है, इसके ऊपर भी हमारा कैपेसिटेंस का कैलकुलेशन डिपेंड करता है, but magnetic flux lines and partial potential lines के ऊपर वो डिपेंड नहीं करता है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 11, at what value of load angle del does the maximum power transfer in a power system. तो डेल का वैल्यू 90 डिग्री जब रहेगा तब हमारा मैक्सिमम पावर ट्रांसफर होता है हमारे पावर सिस्टम में। अब ये आपको पता है जो पावर आउटपुट रहता है सिंक्रोनस जनरेटर का वो डायरेक्टली डिपेंड करता है इस डेल के ऊपर। तो अगर हम लोग इसको डेल को बढ़ाते जाएंगे तो हम लोग क्या पावर को और डिलीवर कर पाएंगे? नहीं। यह बात आपको ध्यान में रखने के इंटरव्यू में भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि अगर हम लोग ये डेल को बियॉन्ड 90 डिग्री को इंक्रीज, इंक्रीज करते हैं तो इस केस में क्या होता है, जनरेटर आउटपुट का फॉल बैक, फॉल बैक हो जाएगा, ठीक है, टू द मैक्सिमम आउटपुट, क्योंकि इलेक्ट्रिकल आउटपुट का है जनरेटर का वो डिक्रीज हो जाएगा और मैकेनिकल इनपुट हमारा काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा इस केस में। तो ये आपको ध्यान में रखनी होगी। और इस केस में लॉस ऑफ सिंक्रोनिज्म भी होता है। तो at what value of load angle maximum power transfer takes place, at value of 90 degree, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 12, what effect does the proportional parameter of a control response have it on its rise time in a closed loop control system. Proportional parameter का कंट्रोल सिस्टम रिस्पॉन्स के ऊपर, राइज टाइम के ऊपर क्या इफेक्ट होता है, ये हमें पूछा गया है क्लोज्ड लूप कंट्रोल सिस्टम के ऊपर, ठीक है। तो प्रोपोर्शनल इंटीग्रेटर का जो हमारा पैरामीटर चेंज करने के बाद ये क्या होता है, effect of proportional parameter control response have on its rise time in a close loop system. तो उस केस में वो डिक्रीज हो जाता है। इस आपके लिए मैंने पैरामीटर बताया, ये हो गया हमारा proportional parameter, integral and derivative, ठीक है। तो इस केस में जो हमारा राइज टाइम है वो हमारा डिक्रीज हो जाता है, ओवरशूट हमारा इंक्रीज हो जाता है और सेटलिंग टाइम में थोड़ा सा स्मॉल चेंज आता है। ये टेबल काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए, pgcil के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट। इसमें से क्वेश्चन वो पूछ सकता है, तो आप इसको अच्छी तरीके से ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे टेबल टू यहाँ पे मेंशन करके रखा है, ठीक है, हालांकि बुक का ही मेंशन किया गया। PID controller parameter for characteristics of fans response. अब फैंस रिस्पॉन्स मतलब क्या होता है आपको पता है, ये एक हमारा type of close loop control system है, ठीक है, जहाँ पे हमारे पास टेम ये फैन मैट्रिक्स यहाँ पे जो मैंने मेंशन नहीं किया, हालांकि आप इसको क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, ये टेबल वैलिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 13, a single phase transformer has a 300 primary and 900 secondary turns. Net cross sectional area of a core is 50 centimetre square. अगर हमारे पास प्राइमरी वाइंडिंग 50 हर्ट्ज को कनेक्टेड है 450 वोल्ट को, तो हमें वोल्टेज इंड्यूस पूछा गया है सेकेंडरी वाइंडिंग के, इसलिए बाकी के वैल्यूज आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, V one upon V two is equal to N one upon N two, ठीक है। तो हमें क्या पूछा गया, voltage induce on the secondary winding, तो इसको हम लोग we to consider कर लेते हैं। तो we to का रेशियो क्या हो जाएगा, N two upon N one into V one, ठीक है। इसमें हम लोग वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, ठीक है, लाइक ठीक है, यहाँ पे वैल्यूज क्या आ जाएगी, 480 upon V two is equal to three hundred, three hundred primary turns है हमारे पास, ठीक है। इस केस में हमारे पास we to का वैल्यू कितना जाएगा, we one है हमारा 480 मल्टीप्लाइड बाय एन टू कितना है हमारे पास में, एन टू का है 900 अपॉन 300, ये थ्री का पार्ट जाएगा, three into four eighty will be one four four zero volt, ठीक है। तो we to का जो इंड्यूस्ड ईएमएफ रहेगा हमारे सेकेंडरी वाइंडिंग में वो रहेगा हमारा 1440 वोल्ट। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then there is the next question which is question number 14, what is the typical value of open loop voltage gain AVOL for 741 operational amplifier, ठीक है। तो हमारे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, मोर देन 2 लाख, ठीक है, मोर देन 2 लाख। तो जो ओपन लूप वोल्टेज गेन है, ठीक है, 741 ऑपरेशनल एम्पलीफायर का, वो हमारा मोर देन रहता है 2 लाख, ठीक है। तो इसको हम लोग डेसिबल पे 106 डेसिबल भी कंसिडर कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। और हाँ, इसका एक सिग्निफिकेंस ये है कि अगर हमारा इनपुट वोल्टेज है सिर्फ 1 मिलो वोल्ट का भी है तो ये हमारा आउटपुट वोल्टेज हमारा ओवर 200 वोल्ट्स इसमें दिखा सकता है, ठीक है।
Next question is question number 15. The ratio of total number of lumens reaching the working plane to the total number of lumens emitting from the source is known as. इसको हम लोग कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ यूटिलाइजेशन। और मैंने आपको ये बताया था कि ये हमने एलिमिनेशन का जो हमारा लाइक एक आपको सेशन प्रोवाइड करता है, मैंने आपको बताया इसमें से एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है, तो ये सेम क्वेश्चन है आपको आपको पूछा गया। कोएफिशिएंट ऑफ यूटिलाइजेशन या फिर कोएफि यूटिलाइजेशन फैक्टर ही हम लोग किसको कहते हैं। ये क्या है हमारा total lumens reaching the working plane to the total lumens given out by the lamp. That means lamp द्वारा कितना ल्यूमेंस आउटपुट मिल रहा है और हमारा सरफेस के ऊपर कितना वो रीच हो रहा है, इसी को हम लोग कहते हैं coefficient of utilization. Option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have next question which is question number 16। यहाँ पे इन्होंने फुल फॉर्म पूछा गया था, in context of power generation M H D stands for. ठीक है, एम एच डी का फुल फॉर्म क्या होता है? मैग्नेटो हाइड्रोडायनेमिक। ये एक क्लास ऑफ डिवाइस है जो कि इलेक्ट्रिक पावर को जनरेट करता है by means of interaction of moving fluid. ठीक है, that means ये जो जनरली एक आयोनाइज गैस रहती है यहाँ पे, ठीक है, source of hot electrically conducting gas, ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड। ये हमारा एक magnetic magneto hydrodynamic power plant में हम लोग इसको यूज़ करते हैं। ठीक है, ये हमारे अराउंड नाइनटीन सेवेंटी से इसके ऊपर रिसर्च चलती आ रही है, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। और यहाँ पे सिर्फ आपको डिटेल में ना पूछते हुए सिर्फ इसका फुल फॉर्म पूछा गया है जो है हमारा मैग्नेटो हाइड्रोडायनेमिक। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं या फिर मैं आपको एक स्लाइड इसकी आने वाले सेशंस में प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर मैं आपको TELEGRAM Channel, चैनल पे भी वो प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, काफ़ी डिटेल में थ्योरी है हालांकि उसकी। क्वेश्चन नंबर 17 है, which of the following points about R M S value is incorrect. इसमें से आर एम एस वैल्यू से रिलेटेड इनकरेक्ट क्या है? तो हालांकि ऑप्शन ए करेक्ट है, मैं आपको बाकी के वैल्यूज बताता हूँ। R M S value can be determined by the graphical method, ये भी करेक्ट है। The armature and volt meter records the R M S value of current and voltage respectively, correct. जो हमारे एमीटर एंड वोल्ट मीटर है वो हमारे आर एम एस वैल्यू को ही रीड करते हैं, मेजर करते हैं। ठीक है, in case of an alternating quantity R M S values are used for specifying the magnitude of alternating quantities, ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। But heat produced due to AC is proportional to the RMS value of the current, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट नहीं है। ठीक है, square of R, square of हम लोग करेक्ट करते हैं, जो हमारी हीट प्रोड्यूस होते हैं पावर जिसको हम लोग ड्रॉप करते हैं वो रहता है हमारे I square into R C. तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा जो कि हमारा इनकरेक्ट है। Next question is question number 18. Calculate the synchronous speed of three phase induction motor if poles and frequency are given as a 6 and 60 hertz respectively. काफ़ी सिंपल सा है, N S is equals to 120 into F by P. ये काफ़ी बेसिक सा क्वेश्चन हम लोग करते हुए आ रहे हैं। 120 इंटू फ्रीक्वेंसी कितना है हमारे पास 60 है, और पोल्स कितने हैं हमारे पास 6, टू ज़ा twenty into sixty will be 1200। Option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। ये भी क्वेश्चन आप अच्छी तरीके से ध्यान में रखिएगा। ठीक है, यहाँ पे क्या बोला गया कि एक long shunt lap wound generator है हमारे पास में जो सप्लाई कर रहा है 20 kilowatt terminal voltage of 400 voltage पे। ठीक है, 400 वोल्ट है। The armature resistance is 0.02 ohms. ठीक है, इसका आर ए का जो वैल्यू है zero point zero two ohms है। सीरीज फील्ड रेजिस्टेंस है हमारा, ठीक है, ये जीरो पॉइंट, ये सीरीज फील्ड रेजिस्टेंस ये हमारा zero point zero four ohms and the shunt field resistance is hundred ohms. यहाँ पे शंट फील्ड रेजिस्टेंस, ये इमेज दी गई नहीं थी, मैं आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ, हंड्रेड ओम्स है, ठीक है। ये वैल्यूज़ का highlight, I will highlight this, ठीक है, जीरो पॉइंट जीरो टू ये फोर हंड्रेड वोल्ट का है, ये point zero four series field resistance का ओम्स में है। ब्रश ड्रॉप भी है इस केस में, देखिए यहाँ पे जो ब्रश ड्रॉप है ये वन वोल्ट यहाँ पे आएगा, वन वोल्ट यहाँ पे आएगा, ठीक है। डिटरमाइन द इंड्यूस्ड ईएमएफ हमें पूछा गया, तो इसमें आई का वैल्यू कितना हो जाएगा, I like to change the colour. इसमें आई का वैल्यू हो जाएगा हमारा ट्वेंटी किलोवाट का मोटर है, ट्वेंटी इंटू थाउजेंड करेंगे वाट में कन्वर्ट करने के लिए, डिवाइडेड बाय फोर, ठीक। आई का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा फिफ्टी एम्पियर, करेक्ट। अब I S H का भी हम लोग वैल्यू निकाल सकते हैं, I S H that means shunt का, ठीक है, I S H का वैल्यू कितना आ जाएगा शंट करंट का, वो है हमारा टर्मिनल वोल्टेज हमारा फोर हंड्रेड डिवाइडेड बाय हमारा हंड्रेड, ठीक है, तो ये आ जाएगा फोर एम्पियर, करेक्ट, ये आ गया। अब टोटल आई का करंट, ये जनरेटर है, ठीक है, तो इसीलिए इसका जनरेटर का जो करंट रहेगा आई, ठीक है, ये क्या रहेगा total shunt current plus I L जो हमने लोड करंट निकाल लिया, ठीक है। तो I have to change the colour once again, ठीक है। तो इस केस में आई का वैल्यू कितना रहेगा, आई प्लस I S H में डायरेक्टली कर देता हूँ fifty plus four, fifty four ampere, fifty four ampere यहाँ पे आ गया वैल्यू। अब यहाँ पे सीरीज फील्ड ड्रॉप हम लोग निकाल सकते हैं, इस सीरीज फील्ड में वोल्टेज ड्रॉप कितना हो रहा है वो हम लोग कैसे निकालेंगे, इस करंट को मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, सीरीज ड्रॉप में मेंशन करो, ठीक है, फिफ्टी फोर इंटू हम लोग क्या करेंगे जीरो पॉइंट जीरो फोर उसके रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा वैल्यू आ जाएगा two point one six volt, correct. Again change the colour, अभी हम लोग निकाल लेते हैं, इसमें आर्मेचर ड्रॉप भी रहेगा, आर्मेचर ड्रॉप, ठीक है, ई बी इंटू आई वाला, ठीक है, वो कितना रहेगा fifty four into zero point zero two, इसका वैल्यू कितना है, ठीक है, तो इसका वैल्यू आ जाएगा वन पॉइंट जीरो एट वोल्ट। अब इसको सबकी एडिशन करनी है, बट इस केस में आपको एक चीज़ भूलनी नहीं है कि हमें यहाँ पे ब्रश ड्रॉप भी गिवन है वन वोल्ट का, तो दो ब्रशेस रहते हैं पॉजिटिव नेगेटिव के लिए, तो दो वोल्ट ब्रश ड्रॉप भी है इस केस में आ जाएगा। हालांकि सेम क्वेश्चन हमने काफ़ी दिनों पहले किया था, तो हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ ई का वैल्यू कितना हो जाएगा देखिए, ठीक है, वो रहेगा हमारा टर्मिनल वोल्टेज फोर हंड्रेड प्लस two point one six, ये हमारा सीरीज ड्रॉप भी इसमें इंक्लूड होगा, प्लस हमारा ब्रश ड्रॉप भी इसमें इंक्लूड होगा, प्लस टू वोल्ट, प्लस हमारा आर्मेचर का रेजिस्टेंस का भी वो आर्मेचर रेजिस्टेंस ड्रॉप भी वो वहाँ पे मेंशन करना होगा वन पॉइंट जीरो एट, तब जाके आपका वैल्यू आता है, ठीक है, four hundred, two plus two will be four plus one will be five, ठीक है, four hundred five and point sixteen plus point eight point twenty four, that means four hundred and five point twenty four volt इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, जो कि हमारा induced EMF in this circuit. Option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। I hope आपको डिटेल एनालिसिस समझ में आ रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे Electrical Engineering MCQs को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करके हमारे दोनों भी चैनल को COACHIFY और as well as Electrical Engineering MCQs को, सो that आपको इस तरीके से अपडेट मिलते रहे।
Next question is question number 20, which of the following type of damping is used in a permanent magnet moving coil. मैंने कुछ ही दिनों पहले क्वेश्चन कवर कराया था, पीएमएमसी इंस्ट्रूमेंट में हम लोग एडी करंट डैम्पिंग का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए आप देख सकते हो eddy current damping is used in a PMMC and induction type of instruments. Okay, ये चार्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। Then we have a next question which is question number 21। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हम लोग like dependent voltage and dependent current sources के ऊपर एक हमने सेशन लिया था डीएफसी सेल में, उसमें मैंने सेम क्वेश्चन कवर करा है, तो ये आपको, आपको देखने को मिल रहा है एज इट इज क्वेश्चन। हमें क्या पूछा गया, दिए गए परिपथ में जिसमें एक धारा आश्रित वोल्टता का सोर्स है, आश्रित वोल्टता की आश्रित सोर्स की वोल्टता क्या है। दैट मीन्स यहाँ पे बोला गया है कि ये जो हमारा करंट डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स जो है इसका वैल्यू हमें फाइंड आउट करना है। काफ़ी सिंपल है, केवीएल लगा देंगे ए पॉइंट से, ठीक है। ये हालांकि हमें ये भी चीज़ पता है कि इन्होंने कुछ कुछ क्वेश्चंस कहा कौन से कौन से बुक से लिए गए, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा। वी वन ये हम लोग इसको कंसिडर कर लगती है हमारा V one minus five I, ठीक है, इसके हम लोग पोलैरिटी कंसिडर, अगर हमने इसको प्लस कंसिडर किया तो ठीक है, minus five I plus V two is equal to total supply voltage कितने यहाँ पे सिक्स वोल्ट है, अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा हो तो मैं मेंशन करके रखता हूँ, इज इक्वल टू सिक्स, ठीक है। यहाँ पे हमारा वी वन कितना है, देखिए वी वन क्या है, ठीक है, इसमें से करंट फ्लो हो रहा है आई और इसमें का रेजिस्टेंस कितना है फोर आई, ठीक है। इसी तरीके से वी टू कितना है हमारे पास, ये जो सेमी करंट फ्लो हो रहा है क्योंकि सीरीज में वी टू क्या है, ठीक है, ये करंट इसका रेजिस्टेंस कितना है हमारा सिक्स, ठीक है, यहाँ पे सिक्स ओम्स का रेजिस्टेंस है, six into I six I हो जाएगा, करेक्ट, ये सिक्स आई हो गया वी टू, ठीक है। ये दोनों भी वैल्यूज आपको यहाँ पे ज़रूरत है कि आप वी वन और वी टू के इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेगा, four I minus five I plus V two का वैल्यू कितना है six I is equal to six, ठीक है। तो इस केस में अगर क्या हो जाएगा, ठीक है, plus four plus six ten हो जाएगा, ten minus five five I is equal to six, तो आई का वैल्यू कितना हो जाएगा सिक्स बाय फाइव। मैंने आपको बताया था हमारे क्विक कैलकुलेशन टेक्निक में, तो ये वन बाय फाइव का वैल्यू कितना होता है जीरो पॉइंट टू, ठीक है, तो वन पॉइंट फाइव और सिक्स बाय फाइव का वैल्यू कितना हो जाएगा, I will be equal to one point two ampere. अब ये इसका करंट आ गया तो हम लोग इस करंट डिपेंडेंट दैट मीन्स इसके इस डिपेंडेंट सोर्सेज का जो वोल्टेज रहेगा वो इस करंट के ऊपर डिपेंड करेगा। दैट मीन्स अगर इसमें से 1.2 एम्पियर फ्लो हो रहा है तो 5 इंटू हमें इसका मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 5 into one point five into like one point two कितना हो जाएगा सिक्स वैल्यू, इसका वैल्यू हो जाएगा सेवन पॉइंट टू, ठीक है, सेवन पॉइंट टू वोल्ट इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन इस केस में क्या है डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। हालांकि ठीक है, तो ऑप्शन बी हालांकि करेक्ट था, हम हमसे थोड़ी सी मिस्टेक हो गया, I totally apologise for this thing.
ठीक है, यहाँ पे 1.2 देखिए इस आई का जो वैल्यू आया ये है 1.2 एम्पियर, तो हम लोग इसको 5 से मल्टीप्लाई करेंगे, हालांकि हमारे पास दूसरी वैल्यूज थी मेंशन, ठीक है। 5 into one point two will be is equals to six volt हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि 5 into one will be 5 and point two अगर हमें निकालना होता है 5 का, 5 का तो हम लोग क्या करते हैं इसको वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है, तो हमारा पॉइंट टू आता है, that means इसका वैल्यू आ जाएगा, ठीक है, सिक्स वोल्ट, ठीक है, तो 5 और ये one point two will be six volt, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, ये सेवन पॉइंट टू इनकरेक्ट है, ठीक है, आप मार्क करिएगा। तो अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि हमारा question number 22। A current of a 10 ampere is passing along the straight wire. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमें लगा था, ठीक है, इसमें आपको दो फार्मूले ध्यान में रखने पड़ते हैं। A current of a 10 ampere is passing along a straight wire. Now the wire is bent to form a loop. एक हमारा करंट पास हो रहा है इस स्ट्रेट वायर से, ठीक है, 10 एम्पियर्स का, ठीक है। Now the wire is bent to form a loop. अगर हमने इसको लूप में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, तो हमें पूछा गया कि what should be the diameter of the loop, इसका डायमीटर कितना होना चाहिए, ठीक है, इसको अगर हमने लूप में कंसिडर कर लिया, ठीक है, तो इसका डायमीटर कितना होना चाहिए अगर हमारा एक स्ट्रेट वायर में से करंट फ्लो हो रहा है 10 एम्पियर का, तो ठीक है, so that the force produced at its center will be the same as the force produced by the straight conductor at a distance of 0.1 meter. अब 0.1 मीटर के डिस्टेंस के ऊपर कितना फोर्स प्रोड्यूस हो रहा है उतना ही हमें इस सेंटर के ऊपर फोर्स प्रोड्यूस होना चाहिए, वो इक्वल है इस कंडीशन में। तो इस केस में आपको दो फॉर्मूलेस गाइस इस, इस क्वेश्चन को आपको ध्यान में रखना होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट सी चीज़ें हैं, ठीक है। आपको पता है B is equal to mu into H होता है, ये आपको फॉर्मूला ध्यान में रखना होगा। अब यहाँ पूछा गया कि फोर्स कितना हो रहा है, वो फोर्स इक्वल है अगर हमारे पास यहाँ पे इस सेंटर पे अगर हम लोग कंसिडर करते हैं पॉइंट वन मीटर पे स्ट्रेट वायर, स्ट्रेट वायर से अगर हम लोग कंसिडर करते हैं, तो इस केस में आपको straight current, straight current carrying conductor का जो फॉर्मूला रहता है, ठीक है, एच इज इक्वल टू क्या होता है, वो होता है हमारा I by twice pi R. R जो होता है हमारा डिस्टेंस होता है, ठीक है, जो कि हमारे पास 1.1, ये मैग्नेटिक फील्ड जो हमारा एक फोर्स है, फील्ड स्ट्रेंथ है, हम लोग इसको कंसिडर कर सकते हैं। हालांकि इसका दूसरा भी वैल्यू रहता है, ठीक है, B into mu into H, ठीक है, B is equal to mu into like I by twice pi R, तो ये हमारा म्यू और बी बाय म्यू हो गया, तो हम लोग एच ही इसको कंसिडर कर सकते हैं, तो ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। फील्ड डेंसिटी हो जाएगी, अभी हम लोग यहाँ पे फोर्स निकाल रहे हैं, और यहाँ पे ये कंडक्टर है स्ट्रेट राउंड वाला कंडक्टर है, इसका जो फॉर्मूला है ये तो ये स्ट्रेट लाइन कंडक्टर का हो गया, ठीक है। इस राउंड सर्कुलर लूप का जो वैल्यू रहता है, इसका जो फॉर्मूला है वो क्या है हमारा H is equals to I by twice R. ये आपको ध्यान में रखना होगा, ये दो फॉर्मूलाज इंपॉर्टेंट है। I will highlight this, ये स्ट्रेट लाइन के लिए हो गया और ये हो गया हमारा इस लूप के लिए, करेक्ट। अभी मैं कलर चेंज करके आपको बता देता हूँ इस चीज़ के बारे में।
ठीक है, let's take this green colour, I will eliminate this so that आप इसको अच्छी तरीके से समझ सको। अब इन्होंने जो मैग्नेटिक फोर्स यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ है वो सेम ही है बोल रहे हैं, ठीक है, वो सेम है। तो हम लोग इस दो एच के वैल्यूज़ को इक्वेट कर सकते हैं, तो हमारा वैल्यू क्या आ जाएगा, I by twice pi R is equals to I by twice R, correct. तो आई का वैल्यू कितना है हमारे पास में, टेन है, टेन एम्पियर्स का, two into pi multiplied by R का वैल्यू कितना डिस्टेंस है इस केस में हमारे पास पॉइंट वन है, इज इक्वल्स टू आई का वैल्यू आ जाएगा हमारा टेन और हमारे पास टू इंटू आर, ठीक है। ये आर का वैल्यू ही हम लोग निकालना है, और ये आर क्या हो गया, ये आर हो गया कैपिटल आर, ठीक है। यहाँ पे स्मॉल आर भी कंसिडर कर सकते हैं, I will update this as a small R so that आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। This should be the small R. ये रेडियस निकालना है तो भी जाके तुम लोग डायमीटर निकाल पाएंगे। अब ये टेन से टेन कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, pi zero three point one four multiplied by अगर हम लोग पॉइंट वन करते हैं तो जीरो पॉइंट थ्री वन फोर इसका वैल्यू आता है, ठीक है। तो zero point three one four will be the value of R, ठीक है। अभी हमें आर की वैल्यू होगी। अगर आपको डायमीटर पता, रेडियस पता है इस सर्कल का जीरो पॉइंट थ्री वन फोर है, तो हम लोग डायमीटर निकाल पाएंगे। इसको हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे, that means zero point three one four multiplied by two, जिसका वैल्यू आ जाएगा zero point six three. Option D इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमें लगा, इस तरीके से यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिले थे, ठीक है। काफ़ी मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन इन्होंने इस टाइम पे पूछ लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 23। If you have a two milli ampere meter movement with a coil resistance of thousand volt, when two milli ampere current is flowing through the meter coil and is causing the full scale deflection. जब दो मिली एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है इस मिली एम्पियर मीटर से, तो वो फुल स्केल डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो हमें पूछा गया कि कितना वोल्टेज डेवलप होगा अक्रॉस दिस कॉइल रेजिस्टेंस। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं टू मिली एम्पियर का करंट है, two into ten power minus three, और इसका रेजिस्टेंस कितना है, कॉइल रेजिस्टेंस वो है हमारा थाउजेंड, ठीक है। ये थाउजेंड से हमारा ten power minus three cancel हो जाएगा, टू वोल्ट इसका करेक्ट आंसर है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Then we have a next question which is question number twenty four. ये one of the important question हमें लगा, थोड़ा सा इन्होंने ट्रिकी क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया। एक लीड वायर है और एक आयरन वायर है, ठीक है, जो हमने पैरेलल में कनेक्ट कर दी। ये हो गया हमारा लीड वायर और ये हो गया हमारा आयरन वायर, ठीक है। ये हमने पैरेलल में इसके कनेक्ट कर दिया, ठीक है। Their specific resistance are in the ratio of, that means rho का जो वैल्यू है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का रेशियो है forty to twenty. Former carries eighty percent, former carries eighty percent and the latter more current than the latter. Latter मतलब होता है कि जो एंड में आता है, और फॉर्मर मतलब जो होता है वो फर्स्ट आता है, ठीक है, वो 80% मोर करंट कैरी कर रहा है then the latter, ठीक है, and is 45% longer than the former, that mean जो फॉर्मर है, ठीक है, पहले जो आने वाला है उसका 45% लॉन्गर है वो, ठीक है, then the former. Determine the ratio of cross sectional area, उसके क्रॉस सेक्शनल एरिया का रेशियो पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है इसके लिए आपको एक फॉर्मूला ध्यान में रखना होगा, ठीक है। हालांकि इसका डेरिवेशन है, मैं आपको एक स्क्रीनशॉट इसका मेंशन कर देता हूँ, हालांकि अब मैं यहीं पे बता देता हूँ, छोड़ो। R one is equal to rho one L one by A, आपको पता है, और are to का वैल्यू क्या हो जाएगा इस केस में, फटाफट से मैं आपको देता हूँ, R two is equal to rho two L two by A two, ठीक है। दो वायर्स पैरेलल है तो that means I क्या हो जाएगा, V by R one, and similarly I two क्या हो जाएगा, we by are to, क्योंकि वोल्टेज सेम रहेगा इस केस में, करेक्ट। तो इस केस में इसका रेशियो क्या बनेगा, I two by I one is equal to R one by R two, which is equal to rho one L one by A one multiplied by A two upon rho two L two, correct. अभी हमारे पास रेशियो क्या आ जाएगा, ए टू, अभी हम क्या पूछा गया, रेशियो पूछा गया, A two by A one will be equal to I two by I one multiplied by P two L two, not rho, it is a L two upon हमारा रो है, ठीक है, rho two L two upon rho one L one. इसमें अगर हम लोग वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, अभी इस कंडीशन में आपको वैल्यूज कैसे डिटरमाइन करनी पड़ेगी यहाँ पे कंसिडर ही करना पड़ता है, ठीक है। इस केस में अगर आपको सॉल्व करना है तो let's take this blue colour, okay, I eliminate this क्योंकि रेजिस्टेंस का फॉर्मूला है सिंपल सा, ठीक है। अब आप ध्यान में रखिएगा I one का वैल्यू, अगर हम लोग आई टू, यहाँ पे पूछा गया है कि former carries 80% more current than the latter, मान लो ये हमारा आई टू लेटर है, जो फाइनल करंट है वो है हमारा वन एम्पियर का, तो हमारा फर्स्ट करंट कितना आ जाएगा I one, वो आ जाएगा वन पॉइंट एट एम्पियर, ये बात मानते हो आप, ठीक है। पॉइंट एटी परसेंट ज़्यादा है तो हमारा वन पॉइंट एट इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। और यहाँ पे एल वन का जो वैल्यू है वो है हमारा वन, ठीक है, एंड एल टू का वैल्यू है वन पॉइंट फोर फाइव, क्योंकि पूछा गया latter is forty five percent longer than the former, that means L two, L two is forty five percent, one point four five हम लोग कंसिडर कर सकते हैं, और एल वन कितना है हमारा वन, ठीक है, एल वन का वैल्यू हम लोग वन कंसिडर कर सकते हैं इस केस में। तो हम लोग सारी वैल्यूज यहाँ पे गाइस सब्स्टिट्यूट कर देते, one upon one point eight multiplied by twenty upon forty, ठीक है, ट्वेंटी इसका रेशियो कितना था, ठीक है, रिस्पेक्टिव रेशियो था ट्वेंटी फोर्टी टू ट्वेंटी, क्योंकि हमने I two by I two, देखिए there specific resistance का है, रो वन और रो टू का हमने यहाँ पे वैल्यू कंसिडर कर लिया, I one का तो हो गया, ठीक है, ये रो टू और रो वन का है, ठीक है, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस हम लोग रो से डिटरमाइन करते हैं, twenty upon forty multiplied by one point four five, ठीक है, one point four five L two, ठीक है, एल टू कितना है one point four five upon L one है वन, ठीक है, तो इसको अगर आप सॉल्व कर लेते हो तब जाके आपका वैल्यू मिलता है पॉइंट फोर। तो ये हो गया हम उसकी ratio of cross sectional area का, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसको काफ़ी टाइम लगता है और काफ़ी डिटेल में कॉन्सेप्ट अगर आपको क्लियर है तब जाके इसको आप अटेम्प्ट कर सकते हो। काफ़ी सारे क्वेश्चन हमें थोड़े मॉडरेट लेवल के देखने को मिले थे, ठीक है। हालांकि इन्होंने लाइक pgcil ने अभी इस बार सिर्फ डिप्लोमा स्टूडेंट्स के लिए एलिजिबल किया था ये, बट लेकिन क्वेश्चंस काफ़ी थोड़े डिफिकल्ट लेवल के थे, ये बात मैं आपकी कंसिडर कर सकता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 25, which of the following statement used about which of the following statements about the semiconductor is incorrect? Semiconductor से रिलेटेड इसमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है ये पूछा गया। Most commonly used semiconductor materials are germanium and silicon, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। Current carriers are free electrons and holes in a semiconductor, correct. Current carrier जो रहता है एक तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं या फिर वो होल्स रहते हैं इन सेमीकंडक्टर्स के अंदर। It is a substance whose conductivity lies between metal and conductor, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है गाइस। कंडक्टर और इंसुलेटर के बीच में ही हमारा आता है सेमीकंडक्टर, ये मेटल और कंडक्टर तो एक ही बात होगी, तो ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। The width of forbidden band of semiconductor is relatively small, ये भी करेक्ट होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, जो कि हमारा इनकरेक्ट है about semiconductor. Next question which is question number 26, which of the following is correct representation of transconductance. Transconductance से रिलेटेड इसमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट ये करेक्ट है पूछा गया। तो ट्रांसकंडक्टेंस क्या होता है? Conductance that means R is equal to one upon G, या फिर हम लोग conductance is inversely proportional to the resistance, ठीक है। रेजिस्टेंस को हम लोग क्या लिखते हैं? We by आई, ठीक है। तो इस केस में हमारा कंडक्टेंस का वैल्यू क्या आ जाएगा? आई बाय वी इनपुट, ठीक है। ट्रांस कंडक्टेंस की बात करिए, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Then we have next question which is question number 27। आपके अच्छी तरीके से डिटेल में समझाने के लिए मैं एक सेशन में 40 क्वेश्चंस को समझा देता हूँ, सो that आपका सेशन का लेंथ काफ़ी लंबा ना हो जाए और आप हर एक क्वेश्चन को समझ सको। ऐसा ज़रूरी नहीं कि हम लोग वन गो में 120 क्वेश्चंस कंप्लीट करें और उस क्वेश्चन के जो डिटेल है बारीकी है वो ना समझे। तो इस बात का आपको ध्यान में रखना होगा। क्वेश्चन हर एक क्वेश्चन को आप पढ़ते तो उसके जो इर्द गिर्द जो भी कॉन्सेप्ट रहते हैं तो वो आपको पता होना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप एक ही बार बार क्वेश्चंस को रिपीटेटिव पढ़ना नहीं चाहते। तो एक क्वेश्चन अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ते हो तो उसकी जो बाकी डिटेल्स है वो भी आपको ध्यान से सुननी रहती है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है हमारा, which of the following controllers improve the transient response of the system. इसमें से कौन सा कंट्रोलर ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स इंप्रूव करता है हमारे सिस्टम्स का, तो वो है हमारा डेरिवेटिव कंट्रोलर का। इस तो ध्यान में रखना होगा। इस केस में क्या होता है डेरिवेटिव कंट्रोलर का, ठीक है, प्रोपोर्शनल डेरिवेटिव कंट्रोलर हमारा स्पीड भी बढ़ाता है हमारे रिस्पॉन्स की और ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स भी हमारा इंप्रूव करता है, ठीक है। इस केस में प्रोपोर्शनल इंटीग्रल क्या करता है, स्पीड भी हमारी लो कर देता है और ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स भी हमारा स्लो हो जाता है, इंपॉर्टेंट है। बट इस केस में प्रोपोर्शनल इंटीग्रल में क्या होता है, स्टेबिलिटी डिक्रीज हो जाती है, आपको ध्यान में रखना होगा। तो ऑप्शन डी जो मेंशन किया गया ये करेक्ट आंसर है, ठीक है। Then we have next question which is question number 28, Which of the following statement about a nature of speed control required by a different industrial drive is incorrect? मैं आपको डायरेक्टली ऑप्शन बता देता हूँ। Some drives requires only one fixed speed over a region and such drives are called as a mono speed drive. ये इनकरेक्ट है गाइस, आपको ध्यान में रखना होगा। हालांकि बाकी के जो सारे स्टेटमेंट्स है वो करेक्ट है। That means some drives requires continuously variable speed. कुछ ड्राइव जो रहते हैं हमारे इंडस्ट्री में उसको वेरिएबल स्पीड की जरूरत रहती है, जो जीरो से लेकर फुल तक कोई भी स्पीड पे वेरी कर सकते हैं और उसको हम लोग वेरिएबल स्पीड ड्राइव करते हैं। ये स्टेटमेंट करेक्ट है।
Some drives requires two और थ्री स्पीड स्पीड। देखिए एक हम लोग एस वन हो सकती है, वो एस टू हो सकती है, फिर एस थ्री हो सकती है एक पर्टिकुलर रीजन के ऊपर। उस रीजन को हम लोग कहते हैं multi speed drive, correct. And in some cases speed is needed for adjusting the work on the driven machine only for a few revolution per minute, such speed is known as a creeping speed. ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है, ठीक है। That means कुछ केसेस में क्या होता है, speed is needed for adjusting the work on a driven machine only for few revolution per minute, सिर्फ कुछ ही के लिए, तो उसी को हम लोग कहते हैं क्रीपिंग स्पीड ड्राइव्स। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा related to the industrial drives. Then we have a next question which is question number 29। Dash method is used for heating the production of steel. Production of steel के लिए आपको पता होना चाहिए डायरेक्ट आर्क हीटिंग हम लोग ये मेजर यूज करते हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओके। और इनडायरेक्ट आर्क फर्नेस जो है, जो हमारे नॉन फेरस मटेरियल रहते हैं ब्रास कॉपर जिंक, उसके लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। Then we have a next question which is question number 30. Which of the following is not the advantage of bundled conductor? Bundled conductor का कौन सा एडवांटेज नहीं है? Improved voltage regulation, voltage regulation improve होता है, ये स्टेटमेंट करेक्ट है। Reduce interference with the communication line, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है। Reduce corona loss due to large cross section area, ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट है। बट ये हमारा एडवांटेजेस है। Reduce clearance requirement at a structure, ऐसा कोई हमारा एडवांटेज नहीं रहता है बंडल्ड कंडक्टर्स का, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा फिर। Then we have a next question which is question number 31. According to the latest practice, approximate land required for 220 kV substation is what? 220 kV substation के लिए कितनी लैंड की रिक्वायरमेंट रहती है? यह टेबल मैंने ऑलरेडी आपको बताया था और आपको बताया था ये इंपॉर्टेंट है करके। यहाँ पे सेम क्वेश्चन पूछा गया, 25 एकड़ की हमें रिक्वायरमेंट रहती है। 220 केवी सबस्टेशन के लिए 25 के 25 एकर्स की रिक्वायरमेंट रहती है। अभी से आप लर्न कर लो, 132 के लिए 10, 220 के लिए 50 एकर्स और टू फोर हंड्रेड केवी सबस्टेशन के लिए 50 एकर्स की ज़रूरत रहती है। Then we have a next question which is question number 32. The clearance above the ground for EHV line shall not be less than. Clearance above the ground for EHV line shall not be less than 5.2 meters. ये नहीं होना चाहिए। मैं आपको इसका बता देता हूँ आई रूल्स नंबर कौन सा है। ये है हमारा आई रूल 77, ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। मैं आपको प्रॉपर मेंशन कर देता हूँ। देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया, रूल नंबर 77 हमें बताता है clearance above the ground for the lowest conductor. Lowest conductor जो रहता है, ठीक है, ये हमारे पास कि ये लाइक कंसिडर कर सकते हैं टावर है, ये हमारा कंडक्टर हमारे मेंशन है, तो lowest conductor to the ground जो रहता है, ठीक है, उसका क्लियरेंस बताया गया। इसमें डिफरेंट डिफरेंट जो वैल्यूज गिवन है मैं आपको डायरेक्टली ये मेंशन कर देता हूँ। एक्स्ट्रा हाई वोल्टेज यहाँ पे पूछा गया था जिसका क्लियरेंस जो है should not be less than 5.2 metre, ठीक है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या था ऑप्शन डी 5.2 मीटर्स। ये आपको वैल्यूज लर्न करनी होती है, आई रूल्स पे मैंने आपको बता दिया specifically. Then we have a next question which is question number 33। Again ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन पूछ लिया इन मॉडरेट क्वेश्चंस में इन्होंने।
What is the value of crest value for sinusoidal AC only? Sinusoidal AC का क्रेस्ट वैल्यू, पीक वैल्यू का फॉर्मूला क्या रहता है, वो हमारा 1.41 फैक्टर से डिफाइंड रहता है, रूट टू हम लोग जिसको कहते हैं। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। ये मैंने आपको टेबल काफ़ी बार आपको अच्छी तरीके से समझाया, इसको आप लर्न कर लेना है। Sine wave, triangular wave, square और सॉटूथ के आरएमएस, क्रेस्ट और फॉर्म फैक्टर तो आपको ध्यान में रखना है। स्क्वायर वेव की लर्न करने की जरूरत नहीं, कंप्लीटली वन रहते हैं, बट आपको फॉर्म फैक्टर तो इंपॉर्टेंट है ये सारी चीज़ों के, ठीक है। Next question is question number 34. Torques are associated with a synchronous motor. Which of the following torque is also known as a breakaway torque? इसमें से कौन से टॉर्क हम लोग ब्रेकअवे टॉर्क करके भी मेंशन करते हैं, तो वो होता है हमारा starting torque. Okay, option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसको हम लोग लॉक्ड रोटर टॉर्क करके भी कहते हैं। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 35. In a close loop control system is also known as. काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है। क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम को हम लोग फीडबैक कंट्रोल सिस्टम भी कहते हैं, क्योंकि क्लोज लूप में मतलब क्या आता है, ओपन लूप है तो ये सारी चीज़ें नहीं आती। क्लोज लूप है दैट मीन्स क्या होता है, हमारा जो आउटपुट का वेरिएशन आ रहा है ये हमारा फीडबैक लेता है आउटपुट से, ठीक है। जो आउटपुट दिया जा रहा है वो हम लोग कंपैरेटर से कंपेयर करके एरर हम लोग इसको फीड करते हैं, ठीक है। सो that ये हमारा regulating type automatic close loop control system बन जाता है। दैट मीन्स अगर एक हमारा एयर कंडीशनिंग यूनिट करते हैं हम कंसिडर कर सकते हैं, वो भी हमारा क्लोज लूप है। हमारे रूम का टेम्परेचर कितना है उसके अकॉर्डिंगली एसी का वो जो टेम्परेचर है वो ब्लो स्पीड हो गया और सारी चीज़ें कंट्रोल होती है। एक टाइप ऑफ हमारा क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम है, ठीक है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Then we have a next question which is question number 36. Which of the following is a direct method of network analysis? ये थोड़ा सा क्वेश्चन उन्होंने ट्रिकी क्वेश्चन पूछ लिया। Direct method of network analysis में कौन, कौन सा आता है? इसमें मेनली मेश एनालिसिस आता है, ठीक है, मेश एनालिसिस आता है, लूप एनालिसिस आता है, ये हमारे डायरेक्ट मेथड एनालिसिस के सॉल्यूशन है। बट थेवेनिन थ्योरम हो गया, स्टार डेल्टा, नॉर्टन, ये हमारे indirect method of like circuit analysis है। तो आपको ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर मार्क करना होगा। Next question is question number 37. In a phasor representation of an alternating quantity, the sinusoidal varying alternating quantity can be represented graphically by. Phasor representation जब हम लोग करते हैं अल्टरनेटिंग क्वांटिटी का, तो उस केस में जो साइनोसाइडली वायरिंग अल्टरनेटिंग क्वांटिटी वो हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं? By straight line with a arrow, by straight line with a arrow. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Then we have a next question which is question number 38. Which of the following signals are continuous and can vary in a wide range of value? तो वो होते हैं हमारे एनालॉगस सिग्नल, ठीक है। ये हमारे कंटिन्यूअस सिग्नल रहते हैं, ठीक है, जस्ट लाइक हमारे डिस्क्रीट सिग्नल वो कंटिन्यूस नहीं रहते, तो इस केस में वो वाइड रेंज ऑफ वैल्यूज़ के लिए भी वेरी करते हैं, जो इसका फिर करेक्ट आंसर आ जाएगा option D which is analogous signal. Next question is question number 39. इन्होंने डायमेंशन के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा गया था, अगर आपको इसका चार्ट चाहिए होगा तो मैं आपको अपलोड करा दूंगा हमारे चैनल के ऊपर, ठीक है। Which of the following is the dimension of electrical conductivity? Conductivity क्या होती है गाइस? वो होता है G is equal to one by R, correct. वो होता है हमारा आई बाय वी, इतना आप जानते हो। अगर आपको आई का डायमेंशनल वैल्यूज पता है और वी का डायमेंशनल वैल्यू पता है तो आप लोग निकाल सकते हो। देखिए आई का डायमेंशनल वैल्यू कितना होता है, करंट, ठीक है, ए अपॉन, ठीक है, और ई का हमारे पास इसका वैल्यू कितना होता है, ठीक है, लाइक वोल्टेज का वैल्यू कितना है ई का, ठीक है, सॉरी ई का नहीं, हमें पोटेंशियल का चाहिए, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल वी का, ठीक है, वो है M A inverse L square T over minus three. इसको अगर आप सॉल्व कर ले तो आपका वैल्यूज़ क्या आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे जो ए इनवर्स है, A inverse to the minus one, ठीक है, तो ये न्यूमरेटर में जाने के बाद में क्या था, ए का वैल्यू वन इंटू ए का वैल्यू वन, तो इसके एडिशन हो जाती है सेम बेस होने के कारण, ठीक है, तो ए स्क्वायर आ जाएगा इस केस में, ठीक है, T raise to power minus three है तो न्यूमरेटर में जाने के बाद में वो T raise to power plus आ जाता है, ठीक है, ये हो गया, और L raise to power minus two है तो एल रेस टू पावर यहाँ पे माइनस थ्री हो जाता है इस कंडीशन में, and M will be minus one. तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ गया। हालांकि इसमें कुछ एरर्स होंगे तो मैं आपको क्रॉस चेक करा के प्रोवाइड करा दूंगा, बट ये कंप्लीटली ट्रू वैलिड टेबल है इसके लिए। Then we have last question of our session is question number 40। ये क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग और बेसिक क्वेश्चन था, अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो। यहाँ पे क्या पूछा गया, एक अननोन ईएमएफ इज कनेक्टेड है, ठीक है, across a battery of unknown EMF is connected across the resistance as shown as the given figure. The voltage drop across the 5 ohms resistance, ये हमारा 5 ohms का रेजिस्टेंस है, ये हमारा 10 है, ये हमारा 10 है, ये हमारा 5 और ये हमारा 5 ohms का रेजिस्टेंस है। इस 15 वोल्ट इसके अक्रॉस में जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है वो हमारा 15 वोल्ट है इस 5 ohms के अक्रॉस में। तो ईएमएफ कितना है इस बैटरी का, ई कितना है कैलकुलेट करना पड़ा। इसके लिए काफ़ी सिंपल है, इसको सीरीज पैरेलल से आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, ये 5 ohms का और ये 5 ohms का रेजिस्टेंस जो है वो ओवरऑली आपको सॉल्व करके दिखा देता हूँ। ये हो जाएगा हमारा 10 ohms का रेजिस्टेंस, करेक्ट। अब ये 10 ohms का जो नया रेजिस्टेंस है ये हमारा पैरेलल में आ जाएगा इसकी कंडीशन में, ठीक है। ये इसके अक्रॉस का वोल्टेज कितना है, 15 वोल्ट, 5 ohms का है, ये भी हमारा 10 ohms का वैल्यू है। अब देखो इसमें ऐसी कंडीशन आ जाएगी, ये 10 का हो गया और ये 10 का, और यहाँ पे ईएमएफ अपने कनेक्ट करके रखे, ठीक है। अब मैं आपको देता हूँ ये 10 और ये 10 ohms का सीरीज पैरेलल में होने के कारण इसका एक सीरीज इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं जो कि आ जाएगा हमारा 5 ohms। अब आप ध्यान में रखिएगा, ये 5 ohms plus 10 will be कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 15 plus 5 will be 20। That means total resistance कितना आया हमारा 20 ohms का आया। That means इस कंप्लीट सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस है 20। अगर आपको पता है 20 ohms का रेजिस्टेंस है, ठीक है, और करंट इसमें से फाइंड आउट कर सकते हैं, तो करंट हम लोग आए जो करंट फ्लो हो रहा है इसमें से, ठीक है, इस 15 ओम से, तो वो हमारा मेन करंट रहेगा, ये टोटल करंट आए तो हम लोग निकाल सकते हैं 15 divided by 5 will be 3 ampere, ठीक है। 3 एम्पियर का इसमें से करंट फ्लो हो रहा है और हमें टोटल रेजिस्टेंस पता है, तो आपको लोग ई का वैल्यू निकाल सकते हैं। ई will be कितना हो जाएगा, 20 into three which is 60 volt. Option D इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर आ गया। तो ये थे गाइस हमारे फर्स्ट 40 क्वेश्चंस। आने वाले दिनों में मैं आपको रिमेनिंग क्वेश्चन जो है जल्दी से जल्दी प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा। आपको सेशन I hope आपको अच्छा लगा होगा, ठीक है। आज के सेशन को आपके दोस्तों के साथ शेयर करेगा जिनका भी pgcil का एग्जामिनेशन है, और काफ़ी सारे आपके ग्रुप्स में शेयर कर दीजिएगा। आपको काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को इसमें दिक्कत जा रही थी इसके सॉल्यूशंस के लिए, तो इस सेशन को आपके दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर हमारे Channel electrical engineering MCQs और COACHIFY को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें यहाँ पे क्लिक करके। आप हमारे TELEGRAM Channel पे ज्वाइन कर सकते हैं, काफ़ी इंटरेक्टिव इंटरेक्शन मैं आपको साथ करते रहता हूँ। So guys, thanks for watching this session, have a nice day.